नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास प्रमुख chirag paswan की नाराजगी एनडीए से देखने को मिल रही है। नाराजगी इस कदर बढ़ती है कि भारतीय जनता पार्टी से दूरी बनाते हुए नजर आते हैं। इतना ही नहीं, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो बार बिहार में पहुंचते हैं दौरा करने के लिए, लेकिन chirag paswan उनके कार्यक्रम में शामिल नहीं होते हैं। इसी बीच में इंडिया गठबंधन यानी कि इंडिया अलायंस की तरफ से ऑफर दिया जाता है chirag paswan को कि हम आपको आठ सीटें देंगे, जिसके बाद ये तय किया गया कि आठ नहीं दस सीटें देंगे, जिसमें से उत्तर प्रदेश में दो सीटें दी जाएंगी तो वहीं बिहार में आठ सीटें दी जाएंगी। इंडिया अलायंस की तरफ से ऑफर दिया गया और एनडीए यहां पर chirag paswan को पांच सीटें भी देता हुआ नजर नहीं आएगा, इस बात के कयास लगाए जा रहे थे। अब ऐसे में अचानक से chirag paswan की बढ़ती दूरियों को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी ने फौरन उन्हें दिल्ली बुला लिया। दरअसल लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan ने बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda से दिल्ली में मुलाकात की है। इस दौरान उनके बीच आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर बातचीत हुई। chirag paswan ने हाजीपुर समेत लोकसभा की छह सीटों पर अपनी दावेदारी पेश की है। चिराग ने बीजेपी अध्यक्ष को बीते लोकसभा चुनाव का हवाला दिया, जिसमें लोजपा ने छह सीटें जीती थी। हालांकि उनके पांच सांसद बाद में उनका साथ छोड़ गए थे। उन्होंने सभी सीटों पर अपनी स्वाभाविक दावेदारी जताई। jp nadda ने chirag paswan की बातें ध्यान से सुनी और सम्मानजनक सीट मिलने का भरोसा दिया है। आपको बता दें कि सभी चालीस लोकसभा सीटों पर तैयारियां शुरू हो गई हैं। पार्टी जहां खुद यहां पर बड़े कदम उठा रही है, तो वहीं सहयोगी दलों को खुश करने की कवायद में भी लगी हुई है। अब chirag paswan की मांग कि छह सीटें तो दी जाएं, तो वहीं ये देखा जा रहा है कि इंडिया अलायंस उन्हें दस सीटें देता हुआ नजर आ रहा है। अब देखना होगा कि chirag paswan किसके साथ जाते हैं।